मोदी जी आप अगे बढ़िये हम लोग अपका साथ है जोरे मोदी जी मोदी जी मोदी जी मोदी जी मोदी जी सवाई बरोन मोदी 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 एबार किछू मोमेंटव आमना बंदीजी के उपार दे पुष्चिं बंगो विएपी पार कोटे के अमदल मुकुल्दा मोजी तिमोदी आम्हर दे बंदी चलो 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 और । आम्रा उत्तर बंगो जवोने पार कोटे के रोतिंदरो भुष्प एबंग Dīpeng Pramanik थ fellowship won झाल भर्टे ले खाल झाल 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 अरे अना उस्टा कोड़े बादो बोलो लो ये बार मोदी जी के अब बुर्तना जानिये भासोन ने बेन आमादे भरोतिय जनोता पार्टीर सकल भाईबं देर के आमार चुपेच्चा एक खाने उपस्थ तो सो बोलो देरेक आमार पुर्णाम आपनारा केमो न चेन आज दिल्ली से बहुत सारे केमेरा कलकत्ता पहुँचे है लेकिन अगर एक नजर यहां भी कर लेते तो उन्हें पता चलता कि लहर किसको कहते है हमार यहां हम बचपन से सुनते आये हैं जो बंगाल करता है पूरा देश उसको फोलो करता है आज भी यह बंगाल जो कर रहा है पूरा हिंदुस्तान इसी कदमों पर चल पड़ा है भाई अरे पॉलिटिकल पंडित भी अरे मैं भी अगर यहां हाँ करके इतना बड़ा विशाल जनसागर न देखता तो मैं अंदाज नहीं लगा सकता कि दीदी की नईया डूप चुकी है मा काली और भवानी बगवान शीव की धर्ती को मैं शिज जुका करके नमन करता हूँ साथियों आप सभी एक ऐसी परंपरा के बाहख है जिनका राष्ट के लिए सर्वस्व त्याग करना इसका एक सम्रुद्ध इतिहास रहा है अनेक वीर सपूतों अनेक वीर गोर्खाओं ने अपने संस्कारों से इस भूमी को सिंचित किया है देश को प्रेरित किया है आज भी नए भारत को दिशा देने के लिए आपकी एक महत्वन भूमी का रहने वाली है आपने बीजेपी को इस चोकिदार को हर बार बरपुर साथ दिया है दार जी लिंग हो नौर्थ बंगाल हो भारतिय जन्ता पार्टी के प्रती आपका असने आपका समर्थन अभूत पुर्व है आपके इस मजबूत विश्वास के कारण आपका ये चोकिदार बड़ो बड़ो से भी तक्कर ले पा रहा है मुझे इस बात का मलाल जरूर है कि जिस गती से देश के दूसरे राज्यों में हम काम कर पाए हुए उस गती से यहां काम नहीं हो पाया है इसकी वज़े जानते हैं आप मैं पूरे देश में तेज गती से काम कर पाया लेकिन मंगाल में उतनी गती से नहीं कर पाया इसका कारण क्या है मालू मैं इसका कारण मालू मैं इसका माकारण क्या है आपने सही फरमाया पसिम मंगाल में एक स्पीड ब्रेकर है स्पीड ब्रेकर इस स्पीड ब्रेकर को यहां के लोग दीदी के नाम से जानते है यह दीदी आपके विकास की स्पीड ब्रेकर है साथियों दीदी को गरीबों की चिंता नहीं है आखिर दीदी गरीबों का पोलिटिक्स करने में मस्गूल है वो गरीबी को खत्व करने के लिए कैसे काम कर सकती है अगर गरीबी खत्म हो जाएगी तो दीदी की पोलिटिक्स भी खत्म हो जाएगी कॉंग्रेस का भी यही हाल है कॉमिनिस्टों का भी यही आदत है इनको गरीबी चाहिए गरीब चाहिए गरीबों को गरीब रखने में उनका राजनीतिक हीत भणा पड़ा है इसलिए उन्होंने गरीबों के विकात पर ब्रेक लगाया हुआ है पूरी साजिस करके रोका हुआ है कि किसी भी तरह गरीबों का बला न हो जाए वो गरीबी से बहार न निकल पाए बाई और बेहनों पस्तिम मंगाल के चीटफंड गोटाला हुआ मेरे गरीब भाई और बेहनों का पैसा ये चीटफंड के नाम पर उसको लेकर के दीजी के मंत्री दीजी के विधायक दीजी के साथ ही भाग गए उन्होंने गरीबों को लोट लिया जिस गरीब ने अपनी मैनत की गाड़ी कमाई बहुत विश्वास के साथ चीटफंड वालों को सौपी थी उसे अपने साथियों के जरिये तबा करने का काम बरबाद करने का काम दीदी दे किया है साथियों गरीब जब बिमार होता है तो उसकी सबसे बड़ी चिंता होती है इलाज का खर्चा गरीब की इसी चिंता को समचते हुए बारतिये जनता पार्टी ने एंडिये की सरकार ने गरीबों के लिए गरीबों के इलाज के लिए आईश्यमान भारत योजना शुरू की गरीब को कहा कि बिमारी की सिती में पांच लाख उर्पिये तक का इलाज मुप्त होगा आपको एक भी रुपया अस्पताल में खर्ट नहीं करना पड़ेगा लेकिन ये स्पीड प्रेकर दिदी ने क्या किया दोस्तों आपका प्यार मेरे सरांखों पर गरीब का भला करने वाली इस योजना पर पस्चिल मंगाल में ब्रेक लगा दिया गया बाई और बेनों स्पीड प्रेकर दिदी के कारणामों के लिस्ट बहुत लंबी है दिदी ने पस्चिल मंगाल के सत्तर लाग से ज़्यादा किसान परिवारों के लिए उनके विकास के काम पर भी ब्रेक लगा दिया है देश के तमाम राज्यों में पी-एम किसान सम्मान योजना के तहट किसानों के बैंक खाते में सीधे पैंसे ट्रांसपर किये जा रहे हैं लेकिन दीदी तो दीदी है स्पीड प्रेकर है इसलिए पी-एम किसान सम्मान योजना पर भी उन्होंने पस्टिम मंगाल में ब्रेक लगा दिया है भाई और बेहनों ये भाजपा एंडिये की सरकार है जिसने गरीब आपका प्यार आपका प्यार मेरे सर आँखों पर बारत माता की आप थोड़ा थोड़ा सामत रहेंगे आपका उत्सा ये आपकी चेतावनी दीदी तक पहुँच गई है ये आपका प्यार दीदी की निन हराम कर देगा अगर आप इजाज़त दे तो मैं बोलना जारी रखूँ बोलू क्या लेकिन आप इतने नारे भुला रहे हो आपका उत्सा इतना जबर्जस है कि मेरे लिए बोलना भी मुझ्खिल है ऐसा प्यार मंगाल मुझे दे रहा है मैं सर जुका करके नमन करता हूं भाईयो यह भाज़पा एंडीके की सरकार है जिसने गरीब और मद्यमबर के जीवन पर उतने जो कमाई को उसको लूटने से बचाने के लिए रेरा का कानून बनाया इसका मकसद यही था कि मद्यमबर की परिवार अपना घर खरीदने जा रहा है लेकिन परिवार का पैसा कोई बिल्डर लूट करके भाग न जाए इसको रोकने के लिए गरीब और मद्यमबर के हक को रोकने के लिए हमने रेरा कानून बनाया लेकिन दीदी ने ये रेरा कानून को लागू करने से ही मना कर दिया बाई और बेहनों आप सभी गवा हैं कि पहले यही काम ये लेप वाले किया करते थे अब दीदी ने उनके हथियार पर कबजा कर लिया है सिर्फ कबजाई नहीं किया है उसे और धार दे दी है मैं पस्चिम मंगाल की जनता को कहना चाहता हूं ये भी एक ये भी चाहे लेप्टो कॉंग्रेसो मम्दादी जी हो एकी थाली के चट्टे बट्टे है इनकी राजनीती पस्चिम मंगाल को गरीब करने पर हिट्टी की हुई है लेकिन ये भूल रहे हैं कि इनका मुकाबला एक चौकिदार से है भाई यो भेनों बहुत इमानदारी से बहुत परिश्रम से ये चौकिदार पस्चिम मंगाल के लोगों के लिए काम कर रहा है साथियों इन लोगों की तमाम अर्चनों के बावजूद गाउं गाउं में गरीबों को गैस का कनेक्शन देने का काम हम तेजगती से आगे बढ़ा रहे हैं गरीबों को अपना पक्का गर दिया जाएं गाउं गाउं में सोचलिया बने बिजली कनेक्शन दिये जाएं बच्चों और गर्भवती महलाओं का टीका करण किया जाएं भाई और भेहनों पस्टिम बंगाल के दारजिलिंग और जल्पाई गुड़ी के संसाधनों और सम्मान के प्रति आपका ये चोकिदार पूरी तरह से सम्वेदन सील है यहां के चाए बागानों में काम करने वाले साथियों की जरुत्तों का मुझे पूरा एहसास है बाजबा सरकार की नीतियों से उन्हें काफी लाब भी मिला है ये और हो सकता था अगर दीदी का स्पेड बेकर बीच में ना आता यहां के आदिवासी बच्चों की शिक्षा युवाओं को रोजगार के नए अवसर पाइन एपल पैदा करने वाले किसानों के लिए फूर्ट प्रोसेसिंग युनिट्स मुझे आपकी हर आवशक्ता का पता है बस मैं ये स्पीर बेकर हटने का इंतजार कर रहा हूँ यहां पर टूरियम का तेज गती से तब तक विकांज मुश्किल है जब तक कानून ववस्ता बदहाल है इसके अलावा कनेक्टिविटी भी तूरिजम और उद्योगों के लिए बहुत जरूरी है इसलिए एशियन वेस्तन हाइवे हो या फिर रेलिवे का काम हो अनेक प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है हाल में कलकत्ता हाई कोड की सरकिट बेंच भी जलपाई गुड़ी में स्थापित की गई है आपका ये चाय वाला यहां के चाय बागानों के हित के लिए भी पूरी तरह से समर्पित है जिस प्रकार असम में हमारी सरकार चाय बागान वाले लोगों को जीवन के हर चरण पर मदद दे रही है वही काम हम यहां भी करेंगे कौंच राजवाउसी जैसी जनजातियों की मांगों पर भी गंबीरता से विचार किया जा रहा है बाई और बेहनों इस बार के चुनाव दो स्पस्ट धाराओं के बीच का चुनाव है एक तरफ इमानदार चौकिदार है और दूसरी तरफ दागदार ही दागदार है एक तरफ आतं को करारा जवाब देने वाली सरकार है और दूसरी तरफ पाकिस्तान के परोकार यहां दिखते है साथियों जब बाला कोट बाला कोट में हमारे सपूतों ने आतं कियों को गर में गुश करके मारा जब आतं कियों को बाला कोट में घर में गुश करके मारा आपको खुशी हुई कि नहीं हुई? आपका माथा गर्व से उचा हुआ कि नहीं हुआ? आपका सिना चौड़ा हो गया कि नहीं हो गया? लेकिन जैसे ही बाला कोट में गुश करके हमारे जवान वापिस आए तो रोना किसको चाहिए था? चिलाना किसको जरूरी था? लेकिन रोना कौन किया शुरू? हमारे ही लोग चिलाने लगे, रोने लगे अरे चोट वहाँ पहुची है और दर्द तुम्हें क्यों हो रहा है? जितना दर्द इस्लामाबाद में हुआ लाहोर में हुआ रावल पिंडी में हुआ उससे भी ज़्यादा दर्द ये कॉलकोता में बैठी दिधी को हुआ मोदी ने ये क्यों किया? मोदी सबूत दे मोदी को आतंकियों के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए बाई और बैनो मोदी ने जो वो किया क्या ठीक किया कि नहीं किया? सही किया कि नहीं किया? चौकीदार ने गुश करके वहां मारा आपको अच्छा लगा कि नहीं लगा? आप खुश है कि नहीं खुश है? बारत के सपूतों को खुली छूट दी ये मेरा निर्णे आपको मंजूर है आपको पसंद है आपको गड़ब हुआ लेकिन दूईदी को ये पसंद नहीं आया और नहीं ये महा मिलावट के उनके साथियों को ये रास आया ये सभी महा मिलावटी इतना जोर जोर से रोए कि पाकिस्तान में हीरो बन गए वहां के मिडिया में छा गए साथियों एक कैसा भारत चाहते हैं इनकी मनसा बिलकुल साब होती जा रही है दिल्ली में जब यू पिये की रिमोट वाली सरकार थी तब आए दिन आतंगवादी हमले होते थे लेकिन इनों ने कभी भी हमारे वीरों को खुली छुट नहीं दी अब वो इनकी आतंग परस नीती ऐसी हो गई है कि खुले आम हमारे सुरक्षाबलों के सहिनिकों के खिलाब ये अनाप सनाप बयान बाजी कर रहे है कल कॉंगरेस ने एक धकोसला पत्र जारी किया है इस धकोसला पत्र में कॉंगरेस ने देश के सुरक्षाबलों का मनोबल तोड़ने के उनके होसले को चूर चूर करने का काम किया है साथियों कॉंगरेस ने कहा है कि वो जम्मू कश्पीर और हिंसा प्रभावित दूसरी जगों पर हमारे सुरक्षाबलों को जो एक विशेष अधिकार मिला है उसको हटा देंगे यानि कॉंगरेस ने हमारे वीर जवानों को आतंकियों और पत्थर बाजों के सामने लाचार करने उनके हाथ बांधने की साजिस रस्दी है ये कैसी सोच है भाई और बहनों दार जी लिंक के पस्चिम मंगाल के तो हजारों सपूत ऐसे छेत्रों में रास्ट रक्षा के काम में जुटे है अपस्पा सुरक्षा बलों के लिए कवच है ताकि वो सही तरीके से आतंकियों से निपड सके लेकिन क्योंकि इनको अपनी सेना पर विस्वात नहीं है सेना के नियम काईदों देश के नियम कानौं कानौन पर विस्वात नहीं है इसलिए ऐसा वादा करने की हिम्मत ये लोग कर रहे है हमारे वीर जवानों को खत्रे में डालने वाली साजिस को आप सभी को नाकाम करना है नाकाम करोगे क्या नाकाम करोगे क्या भाई व भेनो इस चुनाव में आपका वोट सिर्फ भाजपा के MP बनाने वाले का मौत नहीं है आपका वोट सिर्फ मोधी को प्रदान मंत्री बनाने वाला नहीं है लेकिन आपका वोट हमारे देश के सुरक्षा बलों के सम्मान का भी वोट है साथियों कॉंग्रेस की T.M.C. की इन सभी महा मिलावट योणर की की देश को दसकों से आतंग जेलना पड़ा है लेकिन आपका वोट चौकिदार इनके सामने अब दिवार मन करके खड़ा है जिस तरह आतंग्यों और नक्सलियों पर इस चौकिदार ने नेना एक कारवाई की है आप आस्वस्त रहिए ये मोदी है एक गुस्पेठियों को भी छोड़ने वाला नहीं है और दूसरी तरफ जो हमारे सरनारती है जो कांग्रेश की एतियासिक भूल का शिकार रहे हैं उनके साथ इंसाथ भी यही चौकिदार करेगा साथियों मुझे पता चला है कि यहां पर एनार्सी को लेकर अफ़ाएं फैलेने का काम भी चल रहा है मैं सभी गोड़खा भाईयों बेहनों को इस मंच से आस्वस्त करना चाहता हूँ कि आप ऐसे किसी को भी इसकी वज़े से नुक्सान नहीं उठाना पड़ेगा साथियों मैं से ऐसे हर व्यक्ति को टी एम सी के पेरोल पर गुम रहें जो टी एम सी के पेरोल पर रह करके आतंग फ्यला रहे हैं ड़ना रहे हैं ऐसे हर व्यक्ति को चेताओ ना देताओं कि उनके दिन अब गिन चुके हैं बीजेपी की सरकार आते ही निर्दोष नागरिकों को परेशान करने वालों को हिसाब देना ही पड़ेगा और कानून कानून को जवाब देना पड़ेगा जगाई जगाई मताई ये जगाई मताई का गुन्डो और गुस्पेटियों का ये गड़जोड अब पस्चिम मंगाल में खत्व होने के दिन आ चुके हैं साथियों आपको वोट देने से कोई भी रोक नहीं सकता है आने वाले चुनाओं में आप बिना किसी डर से अपना वोट दीजिएगा भारतिये जनता पार्टी के कायर करता हो भी मैं कहना चाहता हूँ कि आप पूरी सक्ति से डटे रहिए आपका होतला पस्चिम मंगाल का भाग्य बदलने के लिए बहुत जरूरी है साथियों सबका साथ सबका विकास के मंत्र को लेकर चल रही एंडिये सरकार पस्चिम मंगाल को दीजी के स्पीड प्रेकर से मुक्त कराने के लिए प्रतिबद्ध है मुझे पूरा भरोसा है कि पस्चिम मंगाल के हीतों की रक्षा के लिए यहां के गौरव की रक्षा के लिए यहां के संस्कृति की रक्षा के लिए और अपने बहतर भविश के लिए आप बारतिये जनता पार्ट के उम्मिदवारी को बोड़ देंगे और यहाँ जो उम्मिदवार है इसमें एक हमारा राजू है दो दसक से मैं इसको जानता हूँ दो दसक से यह हमारे तीनों साथी आपके ही संतान है आपके ही साथी है आपकी समस्याओं का इन्हें पता है यह आपका पूरा ध्यान रखेंगे मैं इनके साथ खड़ा रहूँगा यह आपको भी स्वाद दिलाता हूँ भाई और बेनो BJP और उसके साथियों के उम्मिदवारों को दिया हर वोट आपका हर वोट सीधा सीधा मोदी के खाते में जाने वाला है आपके वोट से ही मोदी जितने वाला है इसी विश्मास के साथ इतनी बड़ी तादाज मैं आप आशिरवाद देने के लिए आए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ मैं एक नारा बुलवाऊंगा बोलेंगे दोनों हाथ उपर करके बोलेंगे मुठी बंद करके बोलेंगे पूरी ताकत से बोलेंगे मैं कहूंगा मैं भी आप कहेंगे चौकिदार हूँ मैं भी आप बोलेंगे चौकिदार गली गली में गाउं गाउं में शहर शहर में गर गर में युवान नवजवान माता बेने बड़े बुजोड़कर खेश खलिहान में बाग बगीचे में हिंदुस्तान में सीमा पर भी बेश का भविश बेश का भविश बेश के उजला काल आपका सबका असिरवाद बहुत बहुत धन्यवाद कर भविश कर बेश्वान बहुत बहुत